हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों आज मैं आप लोगों को Simple Future Tense बताने जा रहा हूं। और दोस्तों आज का वीडियो बेहद ही खास है क्योंकि Simple Future Tense में जितने भी तरह के सेंटेंसेस होते हैं, खासतौर से एफर्मेटिव, नेगेटिव और इंट्रोगेटिव, सभी सेंटेंसेस को शामिल किया गया है। हमारे पास बहुत सारे एग्जाम्पल्स है समझने के लिए। So this video is going to be very interesting and knowledgeable. Please watch it till the very end. So without wasting much time, let's get started now. आइए दोस्तों, सबसे पहले हम लोग एफर्मेटिव सेंटेंसेस सीखते हैं। सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर शेल या विल, फिर वर्ब वन और फिर ऑब्जेक्ट। दोस्तों फर्स्ट पर्सन यानी आई और वी के साथ शेल का यूज करते हैं। हालांकि दोस्तों मॉडर्न Grammar में ज़्यादातर विल का ही यूज होता है, तो आप लोग सभी सब्जेक्ट्स के साथ विल का यूज कर सकते हैं, आई और वी के साथ भी। दोस्तों आजकल ज़्यादातर आप क्या सुनते हैं, आई शेल या I will. जैसे दोस्तों यहाँ पर है वह एक कार खरीदेगा, यानी कि भविष्य की बात बता रहे हैं, इसलिए यह Simple Future Tense में है। तो यहाँ पर लिखेंगे ही और ही के साथ will use करेंगे। यहाँ पर लिखेंगे buy a car, he will buy a car. मैं ट्रेन से जाऊंगा। तो दोस्तों किसी भी साधन से जाते हैं तो हम लोग बाय का यूज करते हैं, by train, by bus, by boat, by aeroplane. तो यहां पर लिखेंगे I will go by train. आप यहां पर शेल का भी यूज कर सकते हैं, I shall go by train. तुम अपना काम करोगे, तो यहां पर लिखेंगे you will do your work. अपना के लिए हमेशा बदलता रहता है, जैसे मैं अपना काम करूंगा, I will do my work. वह अपना काम करेगा, he will do his work. हम लोग अपना काम करेंगे, we will do our work. वे लोग अपना काम करेंगे, they will do their work. Ram मेरी मदद करेगा, तो यहां पर लिखेंगे Ram will help me, Ram will help me. वह कल आएगा, तो यहां पर लिखेंगे he will come tomorrow.
टुमारो का अर्थ होता है आने वाला कल और येस्टरडे का अर्थ होता है बीता हुआ कल। He will come tomorrow. तुम अगले साल परीक्षा दोगे। परीक्षा देना यानी कि अपियर एट द एग्जामिनेशन। तो यहां पर लिखेंगे you will appear at the examination अगले साल next year. You will appear at the examination next year. Sita अपने गांव जाएगी, तो यहां पर लिखेंगे Sita will go to her village. और मान लीजिए लड़का का नाम रहता तो यहां पर हिज लिखते, Sita will go to her village. मैं आपका इंतजार करूंगा, तो यहां पर लिखेंगे I will wait for you. हमेशा वेट के बाद फॉर यूज होता है। I will wait for you. Shyam Patna जाएगा, तो यहां पर लिखेंगे Shyam will go to Patna. Go के बाद हमेशा टू यूज करते हैं। Shyam will go to Patna. वह अपना घर बेचेगा, तो यहां पर लिखेंगे he will sell, ही है तो अपना का हिज हो जाएगा, house. He will sell his house. अब दोस्तों हम लोग नेगेटिव सेंटेंसेस सीखेंगे। सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर सेल या विल, फिर नॉट, फिर वर्ब वन और फिर ऑब्जेक्ट। दोस्तों आप चाहें तो विल नॉट का शॉर्ट फॉर्म वोंट का भी यूज कर सकते हैं। वोंट का अर्थ होता है विल नॉट. राधा आज नहीं नाचेगी, तो यहां पर लिखेंगे राधा विल नॉट या शॉर्ट में won't dance today. Radha will not dance today. वे लोग नहीं आएंगे, they will not come. They will not come. मैं वहां उपस्थित नहीं रहूंगा, तो यहां पर लिखेंगे I will not be present there.
I will not be present there. वह मेरी मदद नहीं करेगा, तो यहाँ पर लिखेंगे he will not help me. He will not help me. वह तुम्हारा इंतजार नहीं करेगी, तो यहाँ पर लिखेंगे she will not wait for you. She will not wait for you. अब दोस्तों हम लोग इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस टाइप वन सीखेंगे। इसे येस नो क्वेश्चन भी कहते हैं। इसका जवाब हमेशा या तो येस में होता है या तो नो में। जैसे क्या वह नहीं आएगा? हाँ, वह नहीं आएगा। क्या तुम नहीं नाचोगे? नहीं, मैं नहीं नाचूंगा। इसमें कुछ नहीं करना है, हेल्पिंग वर्ब्स को पहले कर देना है, यानी कि शेल या विल को, फिर सब्जेक्ट। यदि सेंटेंस में नहीं रहता है तो आप यहाँ पर नॉट का यूज कर सकते हैं, सब्जेक्ट के बाद फिर वर्ब वन और फिर ऑब्जेक्ट। और आप शॉर्ट फॉर्म वोंट का भी यूज कर सकते हैं। क्या वह नहीं आएगा? Will he not come. Will he not come. क्या तुम नहीं नाचोगे? Will you not dance. Will you not dance. क्या वह तुम्हें हरा देगा? Will he defeat you. Will he defeat you. क्या वे लोग स्कूल नहीं जाएंगे? Will they not go to school. Will they not go to school. क्या तुम कोशिश करोगे? Will you try या make effort. Will you make effort. अब दोस्तों हम लोग इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस टाइप टू सीखेंगे, यानी कि डब्ल्यू एच क्वेश्चन वाले क्वेश्चन वर्ड्स, जैसे what, when, why, who, how, where. How में सिर्फ डब्ल्यू एच नहीं रहता है। फिर विल या शेल का यूज करेंगे, फिर सब्जेक्ट, और यदि सेंटेंस में नहीं रहता है तो आप सब्जेक्ट के बाद नोट का यूज कर सकते हैं, फिर वर्ब वन और फिर ऑब्जेक्ट। जैसे हम लोग दिल्ली कब जाएंगे, तो सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड लिखेंगे कब, यानी कि when will. आप चाहें तो शेल का भी यूज कर सकते हैं, when shall we go to Delhi.
When will we go to Delhi? तुम मेरे लिए क्या लाओगे? तो यहाँ पर लिखेंगे what will you bring for me. What will you bring for me. सरकार गरीबों के लिए क्या करेगी? तो यहाँ पर लिखेंगे what will the government do गरीबों के लिए for the poor. What will the government do for the poor. तुम मेरे यहाँ क्यों नहीं आओगे? Why will you not come मेरे यहाँ यानी कि टू मी या to my house. Why will you not come to me यानी कि तुम मेरे पास क्यों नहीं आओगे। पिताजी कहाँ जाएंगे? Where will father go. Where will father go. तुम यह मशीन कैसे स्टार्ट करोगे? How will you start this machine. How will you start this machine. और दोस्तों आप लोगों के लिए कुछ सवाल है। तुम वहां क्यों जाओगे? अब वह क्या करेगा? वह कुछ नहीं करेगा। आप कुछ नहीं के लिए नथिंग का भी यूज कर सकते हैं या फिर नॉट डू एनीथिंग भी आप लिख सकते हैं। तो आप लोग अपना आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। दोस्तों यदि यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और इस तरह से मैंने और भी वीडियोज़ बनाए हैं तो सभी वीडियोज़ को बारी-बारी से ज़रूर देखेंगे। All right friends, thanks for watching, have a great day.